साम्प अपने शिकार की तलाश में इस प्रकार के जगहों पर आता है या फिर जब उसे अपने स्केल उतारनी होती है तब ऐसी जगह ढूंडता है क्योंकि इसके स्केलने के लिए खुरदरी जगहों आवश्यक्ता पड़ती है जैसा कि आप देख रहे हैं इस जगह पर कोब्रा ने अपनी स्केल उतारी है लेकिन मानव क्रियाकलापों के चलते अकसर इन्हें अपनी जान गंबानी पड़ जाती है ऐसा ना हो इसलिए स्नेक सेवर पहले इन्हें यहां से निकाल कर सुरक्षित स्थान पर पहुँचा देते हैं जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं स्नेक सेवर अपनी छड़ी की सहायता से कोग्रा को पकड़ रहा है लेकिन उसे स्नेक बाइट का भी खत्रा हो सकता है जैसे इस दीवार के गिरने पर कोग्रा सांथ इस मलबे में दब गया था जिसे निकालने पर उसका शरीर दो भागों में बंट चुका था जिसे बचाना नामुम्किन था जैसा की विडियो में देख रहे हैं स्नेक सेवर अपनी चड़ी की सहायता से कोग्रा को मलबे से बाहर निकलता है परंतु यह भीर रूप से घायल है तथा इसका शरीर बीच से कट चुका है बातु जाया है